ओम श्री साइना थाई नम्हा जब हम किसी इंसान से प्यार करते हैं तो हमें उसका वक्त बहुत प्यारा होता है फिर वो चाहें दो घड़ी के लिए हमारे पास बैठे लेकिन हमें बहुत खुशी मिलती है कि कम से कम उसने हमें अपना समय तो दिया होती है ना जाते हैं कि आप उनके पास बैठो जब आप घर से निकलते हो ना तो उनको भी आपके घर आने की उमीद रहती है वो अलग बात है कि आप उन्हें एक मूर्ती समान समझते हो आप ये समझते हो कि चलो भगवान को एक बार देख लिया हो गया लेकिन नहीं आप जो चलते हो फिरते हो आपकी सांसे चलती है ना ये उसकी बदौलत ही चलती है कितनी भी महिंगी घड़ी पहन लो लेकिन समझत आपका उपर वाले के हाथ में ही है ना इसलिए जब घर से निकलते हो तो चाहे किसी को भी मानते हो उन से कहकर निकला करो कि ही देवा हम निकल रहे हैं हमारे साथ चलो और मेरा एक एक पल आपके नाम है मैं जिससे मिलोंगा आप भी उससे मिलना और जब शान को घराऊंगा फिर हम लोग बैट के एक साथ बात करेंगे ये मांगते हैं भगवान क्योंकि उनकों पे तो प्यार चाहिए न आप दुनिया से प्यार करते हैं उसके बनाए हर बंदे से प्यार करते हैं एक बार एक पल के लिए उसके पास बैठ कर देखना वो ज्यादा टाइब नहीं मांगते आपसी वो यह नहीं कहते है आप धूप दिखाओ अगर पत्ती दिखाओ तेल के दीपक जलाओ घी के दीपक जलाओ ये नहीं कहते भगवान भगवान कहते हैं तो एक मिनट श्रद्धा से मेरे पास बैठना बस नहीं भी बैठोगे न कहीं पर भी खड़े होगे एक बार विश्वास के साथ उसे याद करना कभी आपको किसी चीज़ की कमी नहीं होगे और उसके बनाए हुए दूसरों की मदद करना दूसरों की भावनाओं को समझना आपको कभी जिंदगी में किसी से मागने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको मालिक बहुत कुछ देगा क्योंकि जब आप उसकी कदर करोगे तो वो आपकी इतनी कदर करेंगे जिसके आपको उमेद भी नहीं है कुछ खाते हो तो अपने मालिक को याद करके खाया करो अपने साई को याद करके खाया करो बस इतना साब प्यार देना है और भगवान भी कुछ नहीं मांगते हमसे ये तो हमारे बनाए विचार है कि हम भगवान को क्या क्या देते हैं है ना भगवान कुछ नहीं मांगते हैं भगवान सिर्फ आपके भाव मांगते हैं आपका यतना दड़ विश्वास होगा उतना ही मालिक का खिचाव आपके तरफ होता जाएगा आप आपके हाथ में हैं कि आप कैसे बनाना चाहते हैं अपना और भगवान का रिष्टा ओम साइराम, जै साइराम, साइशुब्राद जी